किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों रामायण जीके। इस वीडियो में मैं 10 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं जो कि सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वीडियो को जरा सा भी पोज मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो डेली करेंट अफेयर और जीके के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस रखिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। रामायण जीके का पहला क्वेश्चन मैंने लिया है, रावण के एक सेनापति विरूपाक्ष का वध किसने किया था? लक्ष्मण, अंगद, हनुमान या फिर श्री कृष्ण? श्री राम। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हनुमान। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। रावण के एक सेनापति विरूपाक्ष का वध किसने किया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हनुमान। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखोगे। सेकंड क्वेश्चन देखिए, तक्षक नाग के शरीर का रंग कैसा था? धूम्रवर्ण, रक्तवर्ण, पीकवर्ण या फिर नील वर्ण। राइट आंसर क्या आ जाएगा? रक्त वर्ण। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद रखना है। तक्षक नाग के शरीर का रंग कैसा था? रक्त वर्ण। ऑप्शन नंबर बी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, नागपाश नामक अस्त्र मेघनाथ को किसने प्रदान किया था? शिव, इंद्र, ब्रह्मा, रावण। राइट आंसर क्या है दोस्तों? इंद्र। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद रखना है। नागपाश नामक अस्त्र मेघनाद को किसने प्रदान किया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? इंद्र आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, जिन बांध का अग्रभाग फंसने के समान हो उसे क्या कहते हैं? शूल, सिंदष्ट, भल या फिर सुख। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? भल। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। जिन बांध का अग्रभाग फारसी से समान हो उसे क्या कहते हैं? भल कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राजा वरिष्ठ ऋषि के पुत्र द्वारा दिए गए श्राप से चांडाल बन गया था? ऑप्शन देख लीजिए, शंबूक, गय, कुश, कुशध्वज, त्रिशंकु। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? त्रिशंकु। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। निम्न में से कौन सा राजा वरिष्ठ कृषि के पुत्र द्वारा दिए गए श्राप से चांडाल बन गया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? त्रिशंकु। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, संपत्ति और जटायु में कितनी दूरी तक देखने की क्षमता थी? 80 योजन, 90 योजन, 100 योजन, 150 योजन। राइट आंसर क्या है दोस्तों? 100 योजन। संपाति और जटायु में कितनी दूरी तक देखने की क्षमता थी? 100 योजन। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखोगे। अगला देखिए, हनुमान को इच्छा मृत्यु का वरदान किसने दिया था? देवराज इंद्र, अग्निदेव, ब्रह्म या फिर वासुदेव। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? देवराज इंद्र। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। हनुमान को इच्छा मृत्यु का वरदान किसने दिया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? देवराज इंद्र। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, सुग्रीव के राज्य में भालू सेना का सेनापति कौन था? गवाक्ष, धूम्र, दुर्मुख या फिर गंधमादन। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? धूम्र। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। सुग्रीव के राज्य में भालू सेना का सेनापति कौन था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? धूम्र। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, वानर राज बाली किसका पुत्र था? अग्नि, सूर्य, इंद्र, वायु। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? इंद्र आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखोगे। वानर राज बाली किसका पुत्र था? इंद्र का पुत्र था। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ऋषि ने श्री राम को पंचवटी में ठहरने की सलाह दी थी? विश्वामित्र, अश्वगंध या फिर सौनक या फिर सुतीक्ष्ण। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस रखिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video.